नमस्कार दोस्तों और वेलकम बैक टू माई चैनल जहाँ आपको मिलता है सिफ़ोसिफ एंडिटेंडमेंट और आज में लाया हूँ सिल्वोस अफ़रीबर्ट लेगसी का थोर इश्यू तो यहर वीडियो पे नहीं हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को ने जैनिस्वेल को टिक करके एक ऐसे टाइमलाइन में भेज दिया जहाँ पर थैनस सब कुछ जीत चुका है और तब वहाँ पर जैनिस्वेल को ब्लैक सफर मिलता है जो जैनिस्वेल पर अटक कर देता है तो वही में टाइमलाइन में सिल्वोस अफ़र थैनस की मदद लेत तो अब आगे ओल्राइट गैंग तो इशक के शुरुवात पास्ट में होती है जहां हम जैनिस्वेल को देखते है जो ब्लैक सफर से कहता है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि तुम क्या हो और तुम ये ब्लैक कैसे हो गए लेकिन मुझे सिर्फ अपने घर जाना है जिस पर ब्लैक सफर कहता है कि नहीं अब बहुत देर हो चुकी है ये कहते ही ब्लैक सफर थंडर समन करता है और जैनिस्वेल को मानी जाता है लेकिन तभी ब्लैक सफर देखता है कि वहाँ पर एक पोटन खुल चुका है और उसमें से सिल्वर सफर और थैनस बहार आते है तभी ब्लैक सफर को देखकर सिल्वर सफर गहता है कि अब ये क्या है जिस पर ब्लैक सफर सिल्वर सफर से कहता है कि तुम जो कोई भी हो लेकिन तुम यहां के नहीं हो यहां सिल्वर सफर थैनस से पूछता है कि क्या ये मैं हूँ जिस पर थैनस कहता है कि वेल ये इंट्रेस्टिंग होते जा रहा है ये कहते है थैनोस अपना रियलिटी जेम निकालता है और तब सिल्वर सफर जैनिस वेल को बच्चाने जाता है तो वही ब्लैक सफर थैनोस मे अटक कर देता है यहां सिल्वर सफर जैनिस वेल के पास दता है और Genisual से पूछता है कि क्या तुम ठीको जिस पर Genisual कहता है पता नहीं लेकिन यहां कुछ अजीब सा लग रहा है यहां Thanos Black Suffer से लड़ते हुए Black Suffer से कहता है कि तुम सफर ही हो लेकिन लगता है कि तुम अंदगार से भरे हुए हो जिस पर Black Suffer Thanos से कहता है कि मैं वही हूँ जो मुझे होना चाहिए और मेरा परमुद्देश तुम्हे मारना है ये कहते ही Black Suffer Thanos पैटेक कर दिता है लेकिन तब ही Thanos कहता है कि मुझे ने लगता ये कहते ही Thanos अपना Reality Gem इस्तमाल करता है तब ही जैनिस्वेल अच्छनेक से बुड़ा होने लगता है और तब जैनिस्वेल सिल्वासफर से कहता है कि हाँ तुम ही मैफिस्टो थे या फिर मैफिस्टो तुम थे ये मैं नहीं जानता हूँ पर उसने टैनिस्वेल मेरे खिलाव इस्तमाल किया लेकिन तब ही जैनिस्वेल को कुछ होने लगता है और तब जैनिस्वेल और बुड़ा हो जाता है तब ही देखकर Geniswell Silver Suffer से पुछता है कि मेरे साथ क्या हो रहा है जिस पर Silver Suffer कहता है कि Temperal Energy तुम से ओकर जा रही है इसलिए तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है इस टेंपराल Energy की reaction के कारण तुम बुढ़ होते जा रहे हो लेकिन तब ही चेनिस्विल देखता है कि वो यंग होते जा रहा था और देखते देखते वो बच्चा बन जाता है यहां Black Suffer थैनोस को फ्रीज करके थैनोस पर एटेक करने जाता है तब ही Black Suffer थैनोस से कहता है कि तुम भले ही टाइटन हो पर फिर भी तुम मेरे पावर कोस्पिक के सामने कुछ भी नहीं हो यह कहते ही Black Suffer अपने हैमर से थैनोस पर एटेक करने जाता है लेकिन तब ही थैनोस खुद को अनफ्रीज करके Black Suffer का गला पकड़ता है और कहता है कि तुम चाहे किसी भी यूनियोस के हो लेकिन तुम लोगों में एक बात कॉमन है और वो यह है कि तुम सब लोग बहुत बोलते हो यह कहते है थैनोस Black Suffer को उटा कर जामिन पर पटकता है जिसके कारण उस जामिन में बड़ा गड़ा बन जाता है यहाँ जैनिस्वेल अग छोटा बच्चा बन चुका था तब ही सिल्वा सफर जैनिस्वेल से कहता है कि मुझे डर लग रहा है कि तुमारा शरीर इससे ज़्यादा से ने सकता ये कहते ही हम देखते हैं कि जैनिस्वेल अब फिर से बड़ा हो चुका था और वो फिर से बुड़ा होने लगता है तब ये देखकर जैनिस्वेल चिलाने लगता है कि अब और नहीं लेकिन तब इस सिल्वा सफर जनिस्वेल के पास आता है और कहता है कि तुमारे बचने का एक ही चांस है और वो ये है कि मैं तुमारी टेंपरल एनरजी ले लू ये कहते हैं सिल्वा सफर जनिस्वेल से वो टेंपरल एनरजी लेने लगता है तब ये देखकर जनिस्वेल सिल् में Silver Suffer कई पर टेलिपोट हो जाता है और ये सब देखकर जेनिस्वेल भी हैरान था इधर Black Suffer Thanos की मुँपर हैमर मारता है और तब Silver Suffer अपना बोड बुलाता है लेकिन तब है Thanos Black Suffer से कहता है कि अभी तक मैं हारा नहीं हूँ ये कहते हैं Thanos Silver Suffer का बोड पकड़ लेता है और फिर उसी बोड से Thanos Black Suffer के मुपर मारता है जिसके कारण Black Suffer पीछे गिर जाता है और उसका हैमर उससे दूर हो जाता है तब है Thanos Black Suffer के पास आता है और Black Suffer का बोड भुटा कर उसके सीरे में गुशाता है लेकिन तब ही Black Suffer अपना हैमर गुलाता है और Thanos को जोर दर मारता है जिसके कारण Thanos दूर जाके गिरता है तब ही Black Suffer खड़ा हो जाता है और कहता है कि ये पहले भी हुआ था और अब वापस होगा ये कहते ही Black Suffer अपने हैमर से थंडर निकालने लगता है तब ये देखकर Thanos कहता है कि कौन हो तूम लेकिन तब ही Geniswil पीछे से आता है और Black Suffer को जोर दर ध्टा धंका मारता है जिसके कारण Black Suffer के अथ से फिर से हैमर गिर जाता है तब ही जैनिस्विल ब्लैक सफर को धका मरके थैनोस से कहता है कि मुझे यकिन्य हो रहा है कि मैं थैनोस की मदद कर रहा हूँ ये कहते ही जैनिस्विल वो हैमर उटाने लगता है लेकिन उससे ये होने रहा था तब ही जेनिस्वेल थैनोस से कहता है कि हाँ मैं जानता हूँ मैं वर्दी नहीं हूँ जिस पर थैनोस जेनिस्वेल से कहता है कि बात यहां वर्दी की नहीं है बल्कि रौप पावर की है ये कहते ही जेनिस्वेल और थैनोस अपनी पावस के साथ ब्लैक सर्फर पे अटक करने के लिए तयार हो जाते है तब ही हम देखते है कि ब्लैक सर्फर भी इन दोरों पे अटक करने के लिए पड़े तेज़े से आ रहा था लेकिन तभी थैनस और जैनिस्वेल मिलकर ब्लैक सर्फर पे एक जोरदार एनर्जी ब्लाष्ट करते है जिसके कारेट ब्लैक सर्फर पुरी तरह कमज़र पढ़ जाता है और वो दूर कहीं गिर जाता है तभी जैनिस्वेल दैनस से पूछता है कि अब क्या करें जिस पर Thanos कहता है कुछ नहीं मेरा कम पूरा हो चुका है इस Black Suffer को वापस आने में टाइम लगेगा और जब तक वो यहां आएगा हम यहां से जा चुके होंगे तब ही Thanos Geniswell से कहता है कि तुमने अच्छा काम किया तुम्हें देखकर मुझे तुमारे पिता की याद आ गई जिस पर Geniswell तैनोस का शुक्रिया करता है तब ही Thanos Geniswell से कहता है कि मेरा काम यहां पुरा हो गया है अब हमें वापस जाना चाहिए यह कहते ही Thanos अपना रियलिटी जेम निकालता है तब ही Geniswell तैनोस से पूछता है कि हम सिल्वा सफ़ा को कैसे दुणडेंगे जिस पर Thanos कहता है कि हम सिल्वा सफ़ा को नहीं दुणडने वाले है यह सुनकर Geniswell तैनोस से कहता है कि यह क्या कह रहे हो हम उसे क्यों नहीं दुणडेंगे जिस पर Thanos कहता है कि मेरा काम था तुम्हें दुणकर वापस लाने का जो मैंने कर दिया है और अब मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है जिस पर Geniswell कहता है कि तुम सिल्वा सफ़ा को ऐसे कैसे छोड़ सकते हो जिस पर Thanos Geniswell कहता है कि तुम्हें मेरे साथ आना है तो आओ नहीं तो यहीं रहो यह कहता है Thanos Reality Stone Activate करता है इसलिए Geniswell भी Thanos के साथ चला जाता है यहाँ सीन शिफ्ट होती है और हम सिल्वा सफ़ा को देखते है जो कहीं पर आके गिरता है तब ही सिल्वा सफ़ा खड़ा होता है और कहता है कि मैं कहाँ पर हूँ यह कहते हैं सिल्वा सफ़ा को जाड़ियों में कुछ नजर आता है इसलिए सिल्वा सफ़ा आगे बढ़ता है और देखता है कि वहाँ पर एक अलगी तरह का जानवर था तब ही सिल्वा सफर उस जानवर के पास आता है और कहता है कि ऐसा जानवर मैंने कभी ने देखा है लेकिन तब ही वो जानवर वहाँ पर किसी को देखता है और डर के मारे भाग जाता है तब ही सिल्वा सफर देखता है कि वहाँ पर कोई आ रहा है इसलिए सिल्वा सफर अपना बोर्ड बुलाता है और लड़ने के लिए तैयार हो जाता है लेकिन तब ही वहाँ पर नोवा आ जाती है जो सिल्वा सफर का पुरा नप प्यार है तब ही नौवा सिल्वा सफर को देखती है और कहती है नौरिन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो और तुम यहाँ कैसे आ सकते हो जिसपर सिल्वा सफर नौवा से कहता है कि मैंने टेंपरल एलेजी सोक लिथी जिसके कारण में यहाँ आ गया वैसे यह जगा कौन सी है जिसपर नौवा सिल्वा सफर से कहती है कि यह जगा एंड अफ दे यूनिवर्स है और इसलिए मैं सप्राइज हूँ कि तुम यहाँ कैसे आ गए क्योंकि यहाँ पर सिर्फ हम दों नहीं थे यह सुनते ही सिल्वा सफर नौवा से कुछता है दूसरा कौन है लेकि तब हम देखते है कि वह दूसरा शक्स कोई और नहीं बनकि गैलक्टरस है जो वहाँ पर आता है और सिल्वा सफर को देखता है और कहता है कि मेरा पुराना हिराड यह क्योंकि कर रहा है यह कहते ही यह कहानी यह कंटिनी होती है